दोस्तों एम एस वर्ड के इस अमेजिंग चैप्टर में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखने वाले हैं कंट्रोल ए से लेकर कंट्रोल जेड तक यूज होने वाले सभी shortcut keys M S word में। मतलब आपको भी पता है कि जब आप एम एस वर्ड में वर्क कर रहे हो तो shortcut keys आपका काम कितना आसान कर देती है। तो आज के इस वीडियो में कंट्रोल ए से कंट्रोल जेड तक जितने भी शॉर्टकट्स है हम सबको विद प्रैक्टिकल समझने वाले हैं। एंड I am sure कि ये जो shortcut keys है ये आपके काम को बहुत ही ज्यादा आसान बना देंगे। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब नॉर्मली आ गए हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे शुरुआत करते हैं सबसे पहले shortcut कंट्रोल प्लस ए। अब मैं एक चीज आपको और बता दूं कि अगर आपको एक पैराग्राफ चाहिए प्रैक्टिस करने के लिए तो आप सिंपली इक्वल करें और यहाँ पे लिखे आर ए एन डी और ब्रैकेट शुरू ब्रैकेट बंद, और जैसे आप एंटर प्रेस करोगे तो एक पैराग्राफ यहाँ पे आ जाएगा। ये चीज मैंने आपको इसलिए बताई ताकि जो भी शॉर्टकट्स की इसके आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको एक पैराग्राफ लिखना ना पड़े, शॉर्टकट में ही आपके पास पैराग्राफ आ जाए। तो सबसे पहले अगर हम शॉर्टकट की बात करें जो कि है कंट्रोल ए, तो इसकी मदद से आपका जो भी पैराग्राफ है या मैं बात करूं जितनी भी चीजें आपने लिखी है डॉक्यूमेंट में वो सब कुछ सेलेक्ट हो जाएगा। तो हम कंट्रोल ए करेंगे और आप देखेंगे कि यहाँ पे सारा कुछ क्या हो गया है, सेलेक्ट हो गया है। अब इसे सेलेक्ट करने के बाद आप इसमें एडिटिंग या फिर इसे डिलीट जो भी चीज आप करना चाहें एक ही बार में सब कुछ अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं दूसरे शॉर्टकट की की जो कि है कंट्रोल प्लस बी। तो सबसे पहले शॉर्टकट की का यूज कर लेते हैं जो कि कंट्रोल ए है, जिसकी मदद से पूरा डेटा आपका सेलेक्ट हो जाएगा। और अगर आपने यहाँ पे किया कंट्रोल बी तो यहाँ पे आपका जो लिखा हुआ कंटेंट है वो बोल्ड हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं कि जो आपका बोल्ड ऑप्शन है वो यहाँ हाईलाइट हो गया है। दोबारा कंट्रोल बी करेंगे तो ये हाईलाइटिंग हट जाएगी। अगर आपको किसी पार्टिकुलर वर्ड को बोल्ड करना है तो आप सिंपली उस वर्ड को सेलेक्ट कर लो और उसके बाद कंट्रोल बी को प्रेस करो और आप देखेंगे कि वो जो कंटेंट है या जो भी वर्ड है वो बोल्ड हो जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की की जो कि है कंट्रोल प्लस सी। अगर हम कंट्रोल प्लस सी की बात करें तो उसका यूज किया जाता है कॉपी करने के लिए। यहाँ पे मैं एक और शॉर्टकट की आपको बताऊंगा इसके साथ जो कि है कंट्रोल प्लस वी। आपको ये चीज पता है, जैसे मैं इस वाले मैटर को हटा देता हूँ, अगर इसी लाइन को मुझे दोबारा लिखना है तो हम इसे सेलेक्ट करते हैं, फिर हम इसे कॉपी कर लेते हैं और नीचे आके हम इसे पेस्ट करते हैं। ये होता है मैनुअल तरीका। लेकिन अगर यही काम आपको शॉर्टकट में करना है तो आप कंट्रोल प्लस सी और कंट्रोल वी का यूज करते हैं। सबसे पहले हमने इसको सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करने के बाद हम कीबोर्ड से प्रेस करेंगे कंट्रोल सी। इसके बाद हमें जहां पे भी पेस्ट करना है वहां आएंगे और प्रेस करेंगे control plus V, V for van. तो कंट्रोल वी हमने यहाँ प्रेस किया और आप देखेंगे कि ये कॉपी पेस्ट हो रहा है। सो आई होप कि क्लियर हो गया होगा कि कंट्रोल सी से क्या होता है कॉपी और कंट्रोल वी से क्या होता है पेस्ट। क्लियर। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की की जो कि है control plus D. Control plus D से ओपन होती है फॉन्ट फॉर्मेटिंग। बेसिकली आप ये जो सेक्शन देख पा रहे हो फॉन्ट का, आप यहाँ साइड में जब क्लिक करेंगे तो इस तरीके से फॉन्ट फॉर्मेटिंग से रिलेटेड सभी ऑप्शन खुल जाते हैं। अगर इसी ऑप्शन को आपको शॉर्टकट में खोलना है तो वो काम आप कंट्रोल डी से कर सकते हो।
जैसे कि मैं यहाँ पे एक लाइन को सेलेक्ट कर लेता हूँ, इस लाइन को हमने सेलेक्ट किया और हमने कंट्रोल डी प्रेस किया तो यहाँ पे आ गया फॉन्ट फॉर्मेटिंग। और इस पे मुझे जो भी फॉन्ट अप्लाई करना है, जैसे ये अप्लाई करना है या फिर मुझे बोल्ड करना है, साथ ही मुझे कोई कलर अप्लाई करना है, तो आप यहीं से ही कलर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा और भी चीजें आपको अप्लाई करनी है, जैसे कि अंडरलाइन स्टाइल हो गया, अंडरलाइन का कलर हो गया, ये सभी चीजें आप एक ही बार में अप्लाई करके इसे ओके कर सकते हैं और आप देखेंगे कि सारा का सारा जो फॉर्मेटिंग है वो यहाँ अप्लाई हो गया है। अब इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, की जो कि है कंट्रोल प्लस ई। तो हम यहाँ एंटर करते हैं और मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे कोई वर्ड लिखा, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा रिज्यूम, जो कि हमारा टाइटल है, और ये रिज्यूम मुझे कहाँ चाहिए, बीच में। तो आप यहाँ पे सिंपल कंट्रोल और ई को प्रेस करेंगे, जिससे एक्टिव हो जाता है सेंटर अलाइनमेंट, और जो भी चीज आपने लिखी है वो सीधा सीधा बीच में यहाँ पे आ जाएगी कुछ इस तरह से। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, की जो कि है control plus F. Control plus F की मदद से आप फाइंड ऑप्शन को एक्टिवेट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैं कंट्रोल एफ प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे नेविगेशन में फाइंड ऑप्शन खुल गया। अब मुझे किसी भी वर्ड को अगर ढूंढना है, जैसे कि मान लो मुझे यहाँ पे देखना है कि मैंने कहाँ पे पेस्ट लिखा हुआ है, तो जैसे मैं यहाँ पे पेस्ट लिखूंगा आप देखो कि ऑटोमेटिकली ये डेटा को क्या कर लेगा, फाइंड कर लेगा और यहाँ हाईलाइट करके मुझे शो कर देगा कि पेस्ट यहाँ पे लिखा हुआ है। सो इस तरह से आप कंट्रोल एफ का यूज फाइंड करने के लिए कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, की जो कि है control plus G. Control plus G की मदद से ओपन होता है गो टू। तो जैसे मैं कंट्रोल जी प्रेस करूंगा आप देखोगे यहाँ पे गो टू ऑप्शन आ गया है। ये मुझसे बोलेगा आप कौन से पेज नंबर पे जाना चाहते हो। इसके अलावा आप और भी ऑप्शन यूज कर सकते हैं, बट मैं पेज नंबर का ऑप्शन आपको शो करता हूँ। तो यहाँ पे देखो एक एग्जाम्पल से पहले आप ये समझ लो, जैसे मैं कंट्रोल एफ करता हूँ तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा नेविगेशन का और मैं पेजेस पे क्लिक करता हूँ। अब इसमें क्लिक करने से क्या बेनिफिट है कि मुझे पता चल जाएगा मैंने कितने पेज ले रखे हैं। आप देख पा रहे हो यहाँ पे, तो मैंने टोटल चार पेज लिए हुए हैं, एक दो तीन चार, और चौथे पेज पे मैंने राजेश कुमार लिखा हुआ है। अब हम कंट्रोल जी की मदद से चौथे पेज पे जाएंगे। तो मैंने किया कंट्रोल जी, मैंने यहाँ पे लिखा फोर और मैं करता हूँ गो टू। जैसे मैं गो टू करूंगा आप देखेंगे कि हम पेज नंबर फोर पे यहाँ पहुंच गए, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हैं। तो इस तरीके से आप कंट्रोल जी का यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, की जो कि है control plus H. Control plus H की मदद से आप रिप्लेस कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ कंट्रोल एच और यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ गया रिप्लेस का। तो यहाँ पे दो ऑप्शन आपको मिलते हैं, एक मिलता है फाइंड what, इसमें आपको वो वर्ड लिखना है जिसे आप रिप्लेस करना चाहते हो। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डॉक्यूमेंट, तो आप देख सकते हो यहाँ पे डॉक्यूमेंट वर्ड है जिसको हम रिप्लेस करने वाले हैं। तो मैंने यहाँ लिखा डॉक्यूमेंट और मैं इसे रिप्लेस कर दूंगा। किससे रिप्लेस करें हम, हम इसे रिप्लेस कर देते हैं, मान लो मैनेजमेंट से रिप्लेस करना है मुझे।
तो मैंने यहाँ पे लिखा मैनेजमेंट और मैं करता हूँ रिप्लेस। तो जैसे मैं रिप्लेस पे क्लिक करूंगा आप देखोगे कि जो डॉक्यूमेंट है वो मैनेजमेंट में रिप्लेस हो गया है बड़ी आसान तरीके से। इसके अलावा और भी ऑप्शंस आपको मिलते हैं, जैसे रिप्लेस ऑल, एक ही बार में आपको सबको रिप्लेस करना है तो आप रिप्लेस ऑल का यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की की, जो कि है control plus I. Control plus I की मदद से आप किसी भी सेलेक्टेड डेटा को इटैलिक फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लो मैंने यहाँ मैनेजमेंट लिखा है, तो मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद हम प्रेस करेंगे कंट्रोल आई। जैसे मैं कंट्रोल आई प्रेस करूंगा आप देखेंगे थोड़ा सा इटैलिक हो गया है। आप यहाँ पे नोटिस कर पा रहे होंगे। तो ये हम क्या कर रहे हैं, इसे इटैलिक कर रहे हैं। यहाँ पे इसका मैनुअल ऑप्शन होता है और हम इसे शॉर्टकट में यहाँ से अप्लाई कर रहे हैं। अब यहाँ पे नॉर्मली I के बाद आता है जे, तो हम यहाँ पे बात करते हैं शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस जे की। कंट्रोल प्लस जे की मदद से आप जस्टिफाई अलाइनमेंट को ऑन करते हो। अब ये क्या है और इसका क्या यूज है वो मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले हम एक पैराग्राफ ले लेते हैं कुछ इस तरह से। इस पूरे को सेलेक्ट करते हैं और एक ही बार में क्लियर फॉर्मेट कर देते हैं ताकि ये नॉर्मल आ जाए। अब यहाँ पे आप नोटिस करो कि यहाँ पे अगर आप इस लेफ्ट हैंड साइड पे देखो तो ये बिल्कुल सही तरह से आ रहा है, लेकिन अगर आप राइट हैंड साइड पे देखोगे तो कैन काफी आगे है, सर्च पीछे है, कवर पेज पीछे है, पेज आगे है। आप देख पा रहे हो कि बिल्कुल पोर्शन में नहीं है। तो अगर हम यहाँ पे कंट्रोल प्लस जे अप्लाई करेंगे तो आप देखोगे कि बिल्कुल पोर्शन में आ जाता है। इसलिए जस्टिफाई अलाइनमेंट का यूज होता है और आप देखोगे बिल्कुल पैरेलल दोनों तरफ से हो जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, की जो कि है कंट्रोल प्लस के। तो यहाँ पे कंट्रोल प्लस के की मदद से आप हाइपरलिंक ऑप्शन का यूज कर पाते हो। तो हम यहाँ डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर लेते हैं और मान लो इस पे हमें हाइपरलिंक लगाना है, तो मैंने सेलेक्ट किया और मैंने कंट्रोल के प्रेस किया तो यहाँ पे हाइपरलिंक का ऑप्शन आ गया। अब मैं इस पे क्या हाइपरलिंक लगाना चाहता हूँ, तो मैं इस पे हाइपरलिंक लगाना चाहता हूँ पिक्चर का। तो मैंने यहाँ पे पिक्चर सेक्शन में गए हम और कोई भी इमेजेस हम सेलेक्ट कर लेते हैं इसमें। I hope हमारे पास कोई इमेजेस होगी। तो हम सिंपली पिक्चर में तो हमारे पास पिक्चर नहीं है, हम डाउनलोड में चले जाते हैं और यहाँ पे काफी सारी इमेजेस है हमारे पास। तो कोई से भी एक इमेज हम इसमें सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप इमेज देख पा रहे हो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की, हमने सेलेक्ट किया और कर दिया ओके। अब इसमें हाइपरलिंक लग गया है। जैसे मैं कंट्रोल और क्लिक करूंगा आप देखोगे कि वो इमेज यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो इस तरह से आप किसी भी वर्ड या सेलेक्टेड डेटा पे कंट्रोल प्लस के की मदद से हाइपरलिंक अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, की जो कि है कंट्रोल प्लस एल। अब यहाँ पे अगर हम कंट्रोल प्लस एल की बात करें तो इसका यूज होता है लेफ्ट अलाइनमेंट के लिए। फॉर एन एग्जाम्पल मैं आपको समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए हमने कोई वर्ड लिखा है, अभी हमने लिखा था रिज्यूम, और इसे रिज्यूम को अगर बीच में ले जाना था तो हमने देखा कंट्रोल प्लस ई की मदद से हम इसे बीच में ले जा सकते हैं, यानी कि सेंटर अलाइनमेंट। अब अगर इसी को मुझे लेफ्ट में लेके आना है तो मैं प्रेस करूंगा कंट्रोल प्लस एल। तो कंट्रोल प्लस ई से होगा सेंटर अलाइनमेंट और कंट्रोल प्लस एल से होगा लेफ्ट अलाइनमेंट। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, की जो कि है कंट्रोल प्लस एम।
कंट्रोल प्लस एम का यूज होता है इंक्रीज इंडेंट के लिए। बेसिकली आप देख सकते हो कि अभी जो हमारा इंडेंट है, ये हमारा इंडेंट है और ये जहां पे होगा हम वहीं से पैराग्राफ को लिखते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल अभी मैं इसको काट देता हूँ, हमारा कर्सर कहाँ है, यहाँ पे, और मैं कुछ भी लिख रहा हूँ तो कहाँ से लिखना स्टार्ट हो रहा है, यहाँ से, क्योंकि हमारा इंडेंट जो है वो यहाँ पे है। और अगर मैं इस इंडेंट को आगे बढ़ा दूं, जैसे ये इंडेंट है, मैं कंट्रोल एम करता हूँ तो ये आगे यहाँ पे, तो अब अगर मैं कुछ भी लिखूंगा तो कहाँ से लिखाएगा, यहाँ से। सो, इस तरह से आप देख सकते हो कि आप इंडेंट को अगर आगे कर देते हो तो आपका जो कंटेंट है वो इस इंडेंट के बिहाफ पे आता है। और अगर आपको इस इंडेंट को एक ही बार में पीछे लेके आना है तो आप प्रेस करोगे कंट्रोल क्यू। तो ये चीज मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ कि एम से क्या होगा, इंक्रीज इंडेंट, और कंट्रोल प्लस क्यू करेंगे तो उससे क्या होगा, finish indent. So I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा कि अगर हम कंट्रोल एम प्रेस कर रहे हैं तो आप देख पा रहे हो कि इंडेंट हमारा आगे जा रहा है, और अगर हम कंट्रोल क्यू करेंगे तो हमारा इंडेंट एक ही बार में स्टार्टिंग पे आ जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं कंट्रोल एन की। तो कंट्रोल एन का यूज आप सबको पता है जो होता है न्यू पेज लेने के लिए। तो यहाँ पे अगर हम सिंपली आप देख पा रहे हो डॉक्यूमेंट वन है ये, यहाँ पे ऊपर आप नोटिस कर पा रहे होंगे, और मैं यहाँ पे कंट्रोल एन करूंगा तो आप देखोगे नया पेज आ गया है और यहाँ पे एक लिखा रहा है डॉक्यूमेंट टू। सो इस तरह से आप कंट्रोल एन का यूज नया पेज लेने के लिए कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की की, जो कि है कंट्रोल प्लस ओ। तो कंट्रोल प्लस ओ से स्टार्ट हो जाता है ओपन फाइल फोल्डर। कहने का मतलब अगर मैंने कोई भी फाइल इसमें सेव की हुई है तो उसे आप कैसे खोलोगे, फाइल में जाओगे और फिर आप ओपन में जाओगे और तब किसी भी दूसरे फाइल को हम खोलेंगे। तो हम यहाँ पे सिंपल कंट्रोल ओ करेंगे और सीधा इसी ऑप्शन पे पहुंच जाएंगे। सो आई होप कि कंट्रोल ओ आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं कंट्रोल प्लस पी की। तो कंट्रोल प्लस पी से ओपन होता है print option. For an example अगर आपको ये फाइल प्रिंट करनी है तो आप क्या करोगे, फाइल में जाओगे, फिर यहाँ पे प्रिंट पे जाएंगे और तब हम इसे प्रिंट करेंगे। सो, अगर आप सिंपली कंट्रोल प्लस पी करते हैं तो आप सीधा प्रिंट वाले ऑप्शन पे पहुंच जाएंगे। अब इसके बाद अगर हम बात करें दूसरे शॉर्टकट की, की जो कि कंट्रोल प्लस क्यू है, तो इसका यूज मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, जो कि अभी हमने इंडेंट से रिलेटेड देखा था। अब यहाँ पे बात करते हैं कंट्रोल प्लस आर की। तो कंट्रोल प्लस आर की मदद से यूज होता है राइट अलाइनमेंट। जैसे कि आपने देखा कि अभी हमने कोई भी चीज लिखी है, यहाँ पे रिज्यूम लिखा था हमने, इसे बीच में ले जाना है तो हमने कंट्रोल ई किया था, लेफ्ट में लेके आना है तो कंट्रोल एल किया था, और अगर आपको लास्ट में लेके जाना है तो आप कंट्रोल आर करोगे। तो basically control E for centre alignment, control L से क्या होगा लेफ्ट अलाइनमेंट, और कंट्रोल आर से क्या होगा राइट अलाइनमेंट। तो इस तरह से आप इन अलाइनमेंट के ऑप्शंस का यूज कर सकते हो इन शॉर्टकट की की मदद से। अब यहाँ पे बात करते हैं दूसरे शॉर्टकट की की, जो कि है control plus S. Control plus S की मदद से आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अगर सेव करना है तो आप कंट्रोल एस की मदद से कर सकते हो। जैसे मुझे इसी डॉक्यूमेंट वन को सेव करना है तो मैं कंट्रोल एस करूंगा और यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करूंगा और सिंपल जो भी नाम से मुझे सेव करना है, जैसे मैंने ए बी लिखा और ए बी लिख के मैं उसे सेव कर दूंगा। तो इस तरह से आप कंट्रोल एस का यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कंट्रोल टी की। कंट्रोल टी का यूज होता है एक तरीके का टैब ऑप्शन यूज करने के लिए। एग्जाम्पल के लिए मान लो आपको एक ऐसा फॉर्मेट बनाना है जैसे कि आप रिज्यूम में देखते हो। मान लो हमने यहाँ पे लिखा नेम और यहाँ पे मैं प्रेस कर रहा हूँ कंट्रोल टी, और कंट्रोल टी प्रेस करते के साथ आप देख पा रहे हो कि जो इंडेंट का नीचे वाला पोर्शन है वो यहाँ पे आ गया है। तो अब जैसे मैं टैब प्रेस करूंगा ये सीधा यहाँ पे आ जाएगा। तो मैंने नेम लिख दिया राहुल, फिर हमने एंटर किया तो पहले यहाँ पे आया और यहाँ पे मैंने लिख दिया सपोज एज लिख दिया हमने, और मैं एक ही बार सिंपल टैप करूंगा तो यहाँ पे एज वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो ये बेसिकली यूज किया जाता है अगर आपको कुछ ऐसा फॉर्मेट बनाना है, जैसे मान लो आप रिज्यूम में देखते हो या फिर कहीं पे ऐसा फॉर्म हो गया और आपको इस तरीके से और आपको इस तरह के फॉर्मेट में लिखना है, तो आप यहाँ पे कंट्रोल टी का यूज करके एक इंडेंट को यहाँ रख सकते हो और एक इंडेंट को आगे भेज सकते हो, जो कि आप देख पा रहे हो। अब बात करते हैं कुछ और बचे हुए shortcut keys की, जैसे कि control plus U. Control plus U की मदद से आप अंडरलाइन अप्लाई कर सकते हो। जैसे मान लो ये पावरफुल ऑप्शन है, हमने इसे सेलेक्ट किया और अंडरलाइन अप्लाई करने के लिए हम इसका यूज करते हैं। तो अगर आपको यही काम शॉर्टकट में करना है तो आप डेटा को सेलेक्ट करो और इसके बाद सीधा प्रेस करो कंट्रोल यू और यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा अंडरलाइन। अब कंट्रोल यू के बाद आता है कंट्रोल वी, जिसका यूज मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कॉपी पेस्ट करने के लिए। कॉपी के लिए कंट्रोल सी था और पेस्ट के लिए कंट्रोल वी था। सो आई होप कि ये तो आपको ऑलरेडी क्लियर हो चुका है। अब हम बात करते हैं वी के बाद। वी के बाद कौन सा आएगा? तो वी के बाद आएगा कंट्रोल प्लस एक्स। तो एक्स का यूज क्या है? एक्स का यूज होता है कट करने के लिए। मान लो जो पावरफुल यहाँ पे लिखा है इसको मुझे यहां से हटा के यहाँ पे रखना है, तो इसके लिए आप क्या करोगे, इसे सेलेक्ट करोगे, फिर यहाँ पे कट करेंगे और यहाँ पे आके हम इसे पेस्ट करेंगे, राइट। और इस तरह से आप इसे यहाँ पे ला सकते हो। अब अगर यही काम हमें शॉर्टकट में करना है तो हम कैसे करेंगे? तो उसके लिए हमने इस डेटा को सेलेक्ट किया और कंट्रोल एक्स किया, जिससे ये कट हो जाएगा। और फिर हम यहाँ पे नीचे आएंगे और आने के बाद कंट्रोल वी कर देंगे और आप देख सकते हो इस तरह से आप डेटा को मूव कर सकते हो। इसके बाद बात करते हैं दो और बचे हुए shortcut keys, जो कि कंट्रोल प्लस वाई और कंट्रोल प्लस जेड है। बेसिकली अगर हम बात करें किसी भी डेटा को अगर आपने गलती से डिलीट कर दिया, जैसे डॉक्यूमेंट है और मैंने गलती से इसे डिलीट कर दिया और अगर मुझे अभी इसे वापस लाना है तो मैं यहाँ पे प्रेस करूंगा कंट्रोल जेड, इससे होता है अंडू। और अगर मुझे इसे दोबारा से डिलीट करना है तो मैं यहाँ पे कर दूंगा कंट्रोल वाई, जिसका मतलब होता है रेडो। तो अंडू अगर आपने कोई भी चीज गलती से डिलीट कर दी है उसे वापस लाना है तो कंट्रोल जेड, यानी एक स्टेप पीछे जाना और दोबारा उसी पे आना, वो हो जाता है रेडो, यानी control plus Y. So I hope कि गाइस कंट्रोल ए से कंट्रोल जेड तक की जितने भी shortcut keys है वो विद प्रैक्टिकल आपको क्लियर हो गई होंगी। साथ ही ये जो आपका कंट्रोल ए टू जेड जो शॉर्टकट्स है उसका pdf file मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। सो आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.